इस वीडियो में हम बात करेंगे कंपोनेंट के ऊपर, कंपोनेंट क्यों बनाते हैं हम लोग, मॉड्यूल्स के ऊपर, विजिट के ऊपर और लास्ट वन जो है अपना स्टेट मैनेजमेंट के ऊपर। तो ये चारों चीज़ों को हम पहले समझते हैं, पहले क्यों कौन सी चीज़ें ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ जो है कंपोनेंट। कंपोनेंट क्या होता है? कंपोनेंट ये होता है जहाँ पे आप जो चीज़ें मल्टीपल्स टाइम यूज़ कर रहे हो उसको हम लोग कंपोनेंट बोलते हैं। जैसे कि आपने एक टेक्स्ट फील्ड बना ली, एक ने एक ड्रॉप डाउन बना लिया और एक और एक अपनी रेडियो बटन या कुछ भी बना लिया आपने, ठीक है। <clears throat> तो अब आप क्या चाहते हैं उस चीज़ को मल्टीपल्स टाइम मल्टीपल्स टाइम यूज़ करना है। एग्जांपल के तौर पे आपने क्या किया, साइन इन पेज के अंदर आपने दो फील्ड बनाई, एक ईमेल और एक पासवर्ड। तो आपको टेक्स्ट फील्ड चाहिए तो आप बार बार टेक्स्ट फील्ड यूज़ करोगे, ये तो सही नहीं है, क्योंकि आपको बार बार डिज़ाइन वही वाली बनानी होगी जो आपने ऊपर बनाई ईमेल वही पासवर्ड में। तो इसको ईजी करने के लिए हम यूज़ करते हैं कंपोनेंट। जो चीज़ें मल्टीपल्स टाइम यूज़ हो उसको हम लोग कहते हैं कंपोनेंट। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, जैसे आपने एक टेक्स्ट फील्ड बना ली, उसको बार बार यूज़ किया हर जगह, साइन इन पेज में यूज़ किया, साइन अप पेज में यूज़ किया, फॉरगेट पेज में यूज़ किया, अंदर में कहीं फॉर्म बनाया उसमें यूज़ किया, तो आपको बार बार वो चीज़ें बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं कंपोनेंट। ओके, अब बात आती है विजिट की। विजिट क्यों बनाते हैं? विजिट वो नहीं कि वो जो नॉर्मल विजिट है हम लोग यूज़ करते हैं कंटेनर, टेक्स्ट फील्ड, वो विजिट नहीं। विजिट का मतलब ये हुआ, विजिट एक फोल्डर है, उसके अंदर काफ़ी सारी विजिट है अपनी। तो वो क्या होता है बेसिकली, आपने काफ़ी सारी कंपोनेंट बना ली। जैसे आपने क्या बनाया, एक कंपोनेंट बना लिया टेक्स्ट फील्ड का, और आपने विजिट में क्या किया, एक छोटी सी विजिट ही बना दी डायरेक्ट। एग्जांपल के तौर पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें चाहिए एक जगह, जैसे कि आप मान लो कि आपको एक जगह चाहिए ड्रॉप डाउन और एक जगह चाहिए आपको टेक्स्ट फील्ड और छोटा सा फॉर्म चाहिए बना हुआ, ठीक है। तो वहाँ पे आप विजिट यूज़ करते हो। विजिट में क्या करते हो आप, वो जो वो दो चीज़ जो आपने यूज़ की है वो वहाँ यहाँ पे लिख दोगे और वहाँ पे डायरेक्टली जहाँ आपको वो चीज़ चाहिए होगी वहाँ पे डायरेक्टली कॉल कर लोगे। जैसे कि आप यहाँ देख लो, मैं माउस पे दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे आपने कंपोनेंट बनाया और यहाँ पे आप पर आपका है मॉड ये विजिट। तो आपने एक कंपोनेंट के अंदर दो चीज़ बनाई, एक कंपोनेंट बनाया अपना टेक्स्ट फील्ड का, दूसरा बनाया आपने ड्रॉप डाउन का। तो आपने क्या किया, उस जो ऊपर में जो आपने दो चीज़ बनाई ना, वो विजिट के अंदर आपने ये दोनों को कॉल करके यहाँ पर उसको ले लिया। जैसे कि आपने एक फॉर्म बनाया साइन इन करके, ईमेल भी ले लिया और पासवर्ड भी ले लिया, उसके साथ साथ आपको एक चेक बटन चाहिए, जैसे होता है ना रीड मी करके, आपने ये सारी चीज़ें ले ली। तो आप ये एक विजिट बन गया आपका, जिसका नाम आप दे सकते हो साइन इन विजिट। तो ये विजिट वहाँ पे आपने कॉल कर लिया, जिससे क्या हुआ, आपकी जो भी पेज है वो उस पर ज़्यादा कोड नहीं लिखाएगा, जिससे आप बहुत आसानी तरीके से पढ़ सकते हो। ओके, तो ये रहा अपना विजिट। अब मॉड्यूल क्या होता है ये समझते हैं। एग्जांपल के तौर पे आप मान लो कि आपने कोई भी एक प्लगइन यूज़ की, जैसे बैटरी प्लस, ड्रिफ्ट, जो भी आपने यूज़ की, तो एक ये प्लगइन है। तो ये प्लगइन एक मॉड्यूल का काम करती है। जैसे जैसे आप मान लो कि आपके पास घर पे चार्जर है और आपका लैपटॉप है, तो ये एक जो वायर है वो क्या करता है, वो एक पावर सप्लाई में अपना पावर लेता है वहाँ से, और उसके बाद जो दूसरी है वो पिन वो अपनी लैपटॉप पे जाती है। तो ये एक मॉड्यूल बन गया ना, वो वहाँ से डेटा तो ले रहा है, जैसे पब डेव के अंदर ये चीज़ तो है, पर हम उसको यूज़ करेंगे तो एक मॉड्यूल बन जाता है ये अपना चार्जर का जो पिन होता है। वैसे ही ये एक प्लगइन जो होती है वो अपनी एक मॉड्यूल बन जाती है। जो हम जैसे आपको मैंने कहा कि यार आपने प्रोजेक्ट बनाया, आपने कितनी मॉड्यूल यूज़ की, कौन कौन सी, तो आप जो भी जो यूज़ कर रहे हो आप, तो आप बताओगे हाँ मैंने ये यूज़ किया, ये वाली यूज़ किया, बैटरी प्लस वाली यूज़ किया, ड्रिफ्ट यूज़ किया मैंने, Flutter ब्लॉक यूज़ किया, मतलब आप जो भी मॉड्यूल यूज़ कर रहे हो वो आपने किया। ओके, तो ये होता है अपना मॉड्यूल। अब तीसरी जो बात आती है अपनी, वो आती है स्टेट मैनेजमेंट के ऊपर। सॉरी, ये चौथी बात हो गई। ये चौथी जो बात आती है ये होती है स्टेट मैनेजमेंट के ऊपर। तो एग्जैक्टली स्टेट मैनेजमेंट क्या है? स्टेट मैनेजमेंट जो होता है वो जब हम सॉफ्टवेयर बनाने की बात जब हमारी आती है तब डेटाबेस की जो सॉरी ये <clears throat> सॉरी तो इसमें हम जो डेटाबेस से सर्वर से जो भी टेक्नोलॉजीज जो भी यूज़ करते हैं, मतलब कि डेटाबेस से सर्वर, मतलब डेटाबेस जो है सर्वर से हम कुछ चीज़ें ले रहे हैं, मतलब डेटाबेस से, तो जो सर्वर साइड टेक्नोलॉजी से जो भी ले रहे हैं तो वो लेके जो हम अपने पास ले रहे हैं, तो ये जो ये जो डेटा अपने पास आ रहा है ये नॉर्मल तरीके से आ जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब हम सॉफ्टवेयर बनाने की बात करते हैं ना, तो इसमें डेटाबेस सर्वर साइड टेक्नोलॉजीज और फ्रंट एंड का जो फ्रेमवर्क की बात आती है ना जब, तो ये सब चीज़ें हम डेटा एफिशिएंट तेज़ी सर्वर से क्लाइंट तक पहुंचाने के बेहतरीन तरीके से करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे आप मान लो कि आपने जो स्टेट मैनेजमेंट यूज़ किया, उससे क्या किया कि आपने डेटा लिया सर्वर से और आपने अपने पास सेव कर लिया और फिर आपने उसको कॉल कर लिया। तो ये जो चीज़ें हो रही है बार बार, जैसे मैं बताता हूँ आपको, जैसे आपने डेटा सर्वर से लिया, आपने कहा हाँ भाई मुझे ये डेटा चाहिए, तो आपने सर्वर से बोला हाँ मुझे चाहिए, तो आपने एक बार लिया, दो बार लिया, तीन बार लिया, आपने बार बार उससे डेटा मांगा जी, तो उससे क्या हुआ, उसके सर्वर पे लोड पड़ गया, है ना, जो सर्वर यूज़ हो रहा है उस पर लोड पड़ रहा है कि हाँ भाई ये तो बंदा मुझसे बार बार डेटा मांग रहा है, मांग रहा है, ऐसे करके सौ बंदे सौ बंदे बार बार डेटा मांग रहे हैं। तो ये क्या होता है, ये लोड जो होता है अपने सर्वर पर पड़ता है। तो हम लोग स्टेट मैनेजमेंट इसलिए यूज़ करते हैं कि हम लोग जब भी डेटाबेस से, जो भी सर्वर साइड से जब भी हम डेटा लें तो उसको हम अपने पास सेव कर लें और उसके बाद हम उसको जहाँ पे सेव किया वहाँ से बार बार कॉल करके ले लें। तो इससे क्या होगा, मुझे हज़ार बार एक एपीआई पे कॉल करने की ज़रूरत नहीं रही, हम एक ही बारी में सारी चीज़ों को कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए समझ लीजिए आप, हम डेटा स्टेट मैनेजमेंट को यूज़ करते हैं जिससे अपनी एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस फास्ट हो, पहली एडवांटेज। दूसरी एडवांटेज कि <clears throat> अपने सर्वर के ऊपर को, कोई भी ज़्यादा सर्वर का लोड नहीं पड़ेगा, ओके, क्योंकि आपने एक बार डेटा कॉल किया, आपने वहाँ से डेटा सेव करा लिया और जहाँ पे सेव कराया वहाँ से बार बार आपने कॉल कर लिया, तो इससे क्या हुआ कि हमारा सर्वर पर लोड कम पड़ा। और जो तीसरी जो सबसे अच्छी बात होती है वो क्या होती है, जहाँ पर आपको चेंजेस करवाना होगा वहाँ पे वो ऑटोमेटिकली नोटिफाई लिसनर के थ्रू, मतलब ऑटोमेटिकली वहाँ पे चेंजेस हो जाएगा, क्योंकि वो लिसन करता है, ऐसे स्ट्रीम बिल्डर यूज़ होता है वैसे ही करके वो मान लो आपकी वो लिसन करते थोड़ा सा भी चेंज होगा रियल टाइम वहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो इससे क्या फ़ायदा हुआ, इससे ये फ़ायदा हुआ कि जो अपनी जहाँ पे हमें चेंजेस कराना है, मतलब जो अपने डेटा से, मतलब एपीआई से जो डेटा आ रहा है, जो भी वो रिफ्लेक्ट कर रहा है जब भी अपने उस सेवर वाली जगह में जहाँ भी सेव हो रहा है, तो वहाँ पे वो चीज़ें ऑटोमेटिकली रियल टाइम रिफ्लेक्ट करेंगे। जैसे आप चैट बना रहे हो एप्लीकेशन, आपने क्या है उसको चला गया, फिर वो सामने वाला बंदा जो आपको भेज रहा है तो वो वेब सॉकेट के थ्रू होता है, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे क्या कि वो जो उसने बंदा ने मैसेज किया तो आप क्या बार बार सेट स्टेट करोगे स्क्रीन को, तो उससे क्या होगा आपकी सारी स्क्रीन रिफ्रेश होगी, तो मतलब दोबारा रिबिल्ड होगा।
तो ये चीज़ें जो है बैटरी कंज्यूमिंग पे बहुत असर करती है मान लो आप। और जो दूसरी चीज़ ये है वो अपनी परफॉर्म परफॉर्मेंस पर इफ़ेक्ट देती है कि मतलब थोड़ी स्लो हो जाती है। तो क्या करता है अपना स्टेट मैनेजमेंट, वो जो चीज़ें हैं उसको रिफ्लेक्ट जो करता है वो रियल टाइम पे करता है। तो इसलिए हम यूज़ करते हैं स्टेट मैनेजमेंट। और इसके डिसएडवांटेजेस भी है, यही है कि आपको इसको पढ़ना होगा। और जो दूसरी डिसएडवांटेज है वो यही है कि अगर से आप उसको केयरफुली नहीं लिखते हो, सही से नहीं लिखते हो, तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है उसको समझने में। तो ये, और जो तीसरी है कि लिटिल बिट आपकी जो स्क्रीन जो एप्लीकेशन की साइज़ है वो थोड़ी इम्प्रूव हो जाएगी, मतलब बढ़ जाएगी, जिससे इस एप्लीकेशन की साइज़ बढ़ जाएगी। ओके, तो ये अपना रहा सारा इंट्रो रहा अपना स्टेट मैनेजमेंट का और विजिट का और मॉड्यूल का और कंपोनेंट का। तो अगले एपिसोड में हम क्या करेंगे, इस चारों चीज़ों को इम्प्लीमेंट करेंगे वन बाय वन और वन बाय वन पार्ट से डिवाइड करके। ओके, और <clears throat> जो भी चीज़ें मतलब कुछ और चीज़ें आपको ब्रीफ में समझानी होगी तो वो उस tutorial में डायरेक्ट लोग बात करेंगे। Okay, so thank you and bye bye.